हेलो गाइस, जिनके october में ट्रिपल सी के एग्ज़ाम है उनके लिए आज क्लास 2 है। तो आपकी डेली क्लास 8 बजे से चला करेगी। जिनको भी एग्ज़ाम में अच्छे ग्रेड से पास होना है तो वो इस क्लास को डेली ऑनलाइन ज्वाइन किया करें। तो मैं हूँ kajal और स्वागत करती हूँ आपका अपने KnowledgeGuruKajal channel में। हमारा आज की इस विडियो का फर्स्ट क्वेश्चन है, डार्पा क्या है? ऑप्शन है अमेरिका की डिफेंस संगठन, defence advance research project agency, internet का निर्माण किया या फिर डी ऑल। तो देखिए ये जो हमारा आरपा है ये क्या है, ये अमेरिका की एक डिफेंस संगठन भी है डार्पा। देखिए D for defence, A for advance, R for research, P for project और ए फॉर एजेंसी। तो ये डार्पा की फुल फॉर्म भी है और ये इंटरनेट द्वारा निर्माण किया गया भी है। तो यहाँ पर क्या है, ये तीनों बात हमारे यहाँ पे ट्रू है, तो यहाँ पे हमारा डी करेक्ट हो गया। नेक्स्ट, सीडी का आविष्कार किसने किया? तो ऑप्शन है James T Russell, Tim Berners Lee, Mark Anthony या फिर नन। सीडी जिसको हम बोल देते हैं कॉम्पैक्ट डिस्क, क्या बोल देते हैं? कॉम्पैक्ट डिस्क भी बोल देते हैं। इसका जो आविष्कार किया था वो किया था हाँ जेम्स टी रुसेल ने, तो ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट, प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर का दूसरा नाम क्या है? ऑप्शन है closed source software, open source software, paid software या फिर फ्रीवेयर। तो हमारा इस प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर को जो दूसरे नाम से बुलाया जाता वो बुलाया जाता क्लोज सोर्स सॉफ्टवेयर। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट, वर्ल्ड का पहला सुपर कंप्यूटर का क्या नाम है? तो ऑप्शन है क्रे वन, सी डी सी छः हज़ार छः सौ, यूनिवेक या फिर सुमिट। तो वर्ल्ड का जो पहला सुपर कंप्यूटर था वो था सी डी सी छः हज़ार छः सौ, जिसको आप बोल सकते हो कंट्रोल डाटा कॉरपोरेशन। ठीक है, इसको ये भी बोल सकते हो। ये किसने बनाया था सुपर कंप्यूटर? ये बनाया था सिमोर क्रे ने। सिमोर क्रे कौन थे? सिमोर क्रे इसके वैज्ञानिक थे। अगर ये पूछने लग जाए कि भारत का पहले सुपर कंप्यूटर क्या था, तो वो था परम। आप ये याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट, लिब्रा ऑफिस में वर्ड काउंट ऑप्शन किस मेन्यू में पाया जाता है? तो ऑप्शन दिए गए हैं टूल्स, इंसर्ट, फॉर्मेट या फिर एडिट मेन्यू। तो ये जो ऑप्शन पाया जाता है ये पाया जाता है गाइज टूल्स में। टूल्स में ये ऑप्शन होता है, तो ऑप्शन ए करेक्ट है।
नेक्स्ट, डक डक गो क्या है? ऑप्शन है web browser, search engine, bird का नेम या फिर एक नेटवर्क। तो ये डक डक गो काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है ये वाला क्वेश्चन। तो ये क्या है? ये एक सर्च इंजन है, जैसे कि आपका गूगल है, ठीक है गाइस, आपका गूगल, याहू और आपका अल्टा विस्टा, ये सब क्या है? ये एक सर्च इंजन है। तो ये भी एक सर्च इंजन है। तो ऑप्शन बी क्या है? करेक्ट है। नेक्स्ट, टीबी, जीबी और केबी ये क्या है? ऑप्शन है descending order, ascending order, both या फिर नन। तो गाइस टीबी यानी कि टेराबाइट, जीबी गीगाबाइट और केबी यानी कि किलोबाइट, ये किस क्रम में दिए गए हैं? तो ये दे रखे हैं हमारे डिसेंडिंग ऑर्डर में, मीन्स घटते हुए क्रम में। देखिए सबसे पहला हमारा सबसे बड़ा होता है टेराबाइट, फिर उससे जो थोड़ा छोटा होगा तब वो होता है जीबी और सबसे छोटा होता है केबी। तो ये ऐसे घटते हुए क्रम में दिए हुए हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन ए करेक्ट हो गया। नेक्स्ट, सबसे कम सिक्योर है। ऑप्शन है पासवर्ड, की कार्ड, रेटिना या फिर फिंगरप्रिंट। तो सबसे कम सिक्योर जो माना गया है, कम सिक्योर जो माना गया वो माना गया है हमारे इसको की कार्ड को। तो ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट, टीएफटी का पूरा रूप क्या है? मीन्स इसकी फुल फॉर्म पूछी गई है। तो ऑप्शन है thin film transistor, thick film transistor, tubular film transistor या फिर नन। तो टीएफटी की फुल फॉर्म होती है guys thin film and transistor. तो ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट है, निम्न में से भारत का सबसे पहला बैंक है। तो ऑप्शन दिए गए हैं bank of Baroda, bank of Hindustan, HDFC bank या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फर्स्ट बैंक की बात हुई है तो जो फर्स्ट बैंक था गाइस वो था बैंक ऑफ हिंदुस्तान। ये क्या था? ये 1770 में बना था, ठीक है। तो ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट है, लिब्रा ऑफिस राइटर में अंतिम पेज से पहले पेज में आने के लिए कौन सी शॉर्टकट कुंजी का इस्तेमाल करना होगा? तो ऑप्शन दे रखे हैं control plus home, control plus page up, home या ओनली पेज अप। तो देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, अंतिम पेज में अगर आप लिब्रा ऑफिस राइटर में अंतिम यानी कि लास्ट वाले पेज में हो और आप क्या चाहते हो स्टार्टिंग वाले पेज में आना चाहते हो, मीन्स इससे इससे पहले वाले पेज में आना चाहते हो तो आप क्या करोगे, आप जैसे कंट्रोल प्लस होम की का यूज़ करोगे आप इससे पहले पेज में आ जाओगे। तो ऑप्शन ए क्या हो गया, यहाँ करेक्ट हो गया। नेक्स्ट है एम बैंकिंग किसका उदाहरण है? तो ऑप्शन है phone banking, mobile banking, telephone banking या फिर इंटरनेट बैंकिंग। बहुत ही कॉमन सा क्वेश्चन था। एम किसे शो कर रहा है? मोबाइल को कर रहा है ना, तो आंसर क्या होगा? मोबाइल बैंकिंग। तो ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट है आईओटी में टी का क्या मतलब है? तो ऑप्शन है टारगेट, थिंक, ट्वाइस या फिर ट्वीट। तो आईओटी की जो फुल फॉर्म है वो है आइडेंटिटी ऑफ थिंग। तो टी का मतलब क्या हो गया? टी का मतलब हो गया थिंग। थिंग मीन्स किसी भी वस्तु की जो है ना पहचान करना। नेक्स्ट है काल्क में सेल की अधिकतम ऊंचाई होती है। तो ऑप्शन दिए गए हैं point forty five inch, point forty five centimetre, one point twenty five inch या वन पॉइंट ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। तो लिब्रा ऑफिस में जो काल्क है, जो उसमें जो सेल होती है, इसकी जो ऊंचाई होती है गाइस वो होती है हमारी 1.25 इंच। तो ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट है भारत में जो उमंग ऐप है इसमें कितनी भाषाएं उपलब्ध हैं? तो ऑप्शन दिए गए हैं चौदह, पंद्रह, तेरह या फिर सोलह। तो उमंग ऐप में जो हमारी लैंग्वेज यूज हुई थी वो हुई थी हमारी थर्टीन मीन्स तेरह। तो ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट है ईमेल में सिग्नेचर कहाँ पर होते हैं? ऑप्शन है सेंटर मीन्स बीच में, लेफ्ट मीन्स बाएं में, राइट मीन्स दाएं में या फिर बॉटम यानी कि नीचे। तो ईमेल के जो साइन होते हैं, जो सिग्नेचर होते हैं गाइस, वो होते हैं बॉटम में, मीन्स सबसे नीचे। तो ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट है भीम ऐप के द्वारा 24 घंटे में कितना पेमेंट ट्रांजैक्शन किया जा सकता है? तो ऑप्शन है चालीस हजार, दस हजार, बीस हजार या फिर पचास हजार। तो भीम ऐप जिसको क्या बोलते हैं, भारत इंटरफेस फॉर मनी भी बोलते हैं, इसमें 24 आवर्स में गाइज आपके चालीस हजार रुपये जो है ना ट्रांजैक्शन हो सकते हैं। तो ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट है भारत में इलेक्ट्रॉनिक वॉलेट कब से चालू हुआ? तो ऑप्शन दिए गए हैं 2017, 2015, 2010 या फिर 2007। तो आप इसको ई वॉलेट भी बोल सकते हो ना, ई वॉलेट। तो ई वॉलेट जो था ये हमारा स्टार्ट हुआ था 2010 में। तो ऑप्शन सी करेक्ट है।
और गाइस हमारा आज की इस वीडियो का जो लास्ट क्वेश्चन है वो है स्विफ्ट क्या है? तो ऑप्शन है society for world wide internet bank financial या टेलीकम्युनिकेशन कोड, या इसका प्रयोग विदेशों में पैसा ट्रांसफ़र के लिए भी किया जाता है, या फिर दोनों ऑप्शन सही हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए society, S for society, W for world wide internet bank, F for financial और टी फॉर टेलीकम्युनिकेशन कोड। ये तो हो गई गाइस स्विफ्ट, स्विफ्ट की फुल फॉर्म, ठीक है। और ये दूसरी बात, इसका प्रयोग जो है हमारे विदेशों में ट्रांसफ़र के लिए किया जाता है, ये भी बात बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर क्या है, फर्स्ट भी करेक्ट है, सेकंड भी करेक्ट है, तो क्या हो गया, ऑप्शन दोनों करेक्ट हो गए ना, तो ऑप्शन सी यहाँ पे ऑटोमेटिकली करेक्ट हो गया हमारा आंसर। तो गाइस ये थे वो 20 क्वेश्चन जो मैंने आज आपको प्रोवाइड किए। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि लाइक करने में कुछ जाता नहीं है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और उसके बराबर में जो नोटिफिकेशन बेल आइकन है उसको ऑन कर देना, ताकि जब भी हम कोई न्यू अपडेट लाएं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अभी तक के लिए good bye, take care guys and thank you for watching video.